नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel top 10 Indian पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको साउथ फिल्म इंडस्ट्री की खूबसूरत एक्ट्रेस rashmika mandanna की personal information, family information, career, success story और घर, कार, सैलरी, Net Worth और इनके लाइफ से जुड़ी बहुत सी बातें इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, अगर आप Rashmika के फैन हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर लाती रहूंगी। तो आइए ज्यादा समय बर्बाद न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कर्नाटक क्रश के नाम से मशहूर साउथ अभिनेत्री rashmika mandanna काफी कम समय में बहुत ज्यादा फेमस हो गई हैं। इनके फेमस होने का पता इस बात से ही लगा सकते हैं कि गूगल ने साल 2020 में rashmika mandanna को नेशनल क्रश ऑफ इंडिया का नाम दिया है। सोशल मीडिया पर काफी पॉपुलर रहने वाली rashmika mandanna को उनके फैंस एक्सप्रेशन क्वीन भी कहते हैं। दोस्तों, Rashmika अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपनी क्यूट स्माइल और अपने खूबसूरत चेहरे के क्यूट एक्सप्रेशंस के लिए जानी जाती हैं। इनका जन्म 5 अप्रैल 1996 को कर्नाटक के कोडागू में एक मध्यवर्गीय परिवार में हुआ। Rashmika देश की उन अभिनेत्रियों में से एक हैं जिन्होंने अपनी खूबसूरती और अदाओं से करोड़ों लोगों को अपना दीवाना बनाया हुआ है। देश दुनिया में rashmika mandanna के करोड़ों चाहने वाले हैं। दोस्तों, खास बात तो यह है कि Rashmika भले ही साउथ की फिल्मों में काम करती हैं, लेकिन उनकी फैन फॉलोइंग देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक फैली हुई है। rashmika mandanna के प्रति उनके फैंस की दीवानगी ऐसी है कि वह rashmika mandanna को नेशनल क्रश मानते हैं। दोस्तों, बात करें Rashmika की Family के बारे में तो यह अपनी Family के साथ कर्नाटक के विराजपेट में रहती हैं। इनकी Family में इनके पापा का नाम मदन मंदाना है, जो कि एक बिजनेसमैन है। इनकी माता सुमन मंदाना है। यह एक हाउसवाइफ है और Rashmika की एक छोटी बहन भी है जिसका नाम शिमान मंदाना है। दोस्तों, बात करें rashmika mandanna की शिक्षा की तो दोस्तों rashmika mandanna ने अपनी स्कूली शिक्षा कुर्ग पब्लिक स्कूल से पूरी की थी। इसके बाद Rashmika ने Ramaiah college of arts and science में दाखिला लिया। Rashmika ने पत्रकारिता, अंग्रेजी और मनोविज्ञान में स्नातक की डिग्री हासिल की। दोस्तों, अगर बात करें Rashmika के घर की तो दोस्तों इनके पास बेंगलुरु में एक आलीशान बंगला है जिसकी कीमत लगभग 8 करोड़ रुपए बताई जाती है। इसके अलावा Rashmika के पास मुंबई में भी एक बेहद खूबसूरत घर है। इनके पास मुंबई के अलावा हैदराबाद में भी एक और घर है। दोस्तों, आपको बता दें Rashmika अपना ज्यादातर टाइम मुंबई और हैदराबाद में बिताती हैं। दोस्तों, अगर बात करें rashmika mandanna के कार कलेक्शन की तो हम आपको बता दें इनके पास number 1 Range Rover sports luxury car है जो भारत में सबसे प्रसिद्ध कारों में से एक है और इस कार की कीमत एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए है। इनके पास एक और मर्सिडीज सी क्लास बेंज है जिसकी कीमत 30 लाख रुपए है। इसके अलावा इनके पास ऑडी क्यू थ्री है, इसकी कीमत 60 लाख रुपए है। वहीं टोयोटा इनोवा और ह्युंडई क्रेटा कार भी है इनके पास। इनके कार कलेक्शन के बारे में बस इतना ही। दोस्तों, आप बात करते हैं Rashmika की लव लाइफ की तो दोस्तों Rashmika अपनी पहली फिल्म क्रीक पार्टी में काम करने के दौरान अपने सह कलाकार रक्षित सेठी को डेट करना शुरू कर दिया था।
Rashmika Mandanna और रक्षित सेठी ने अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने का फैसला किया और 3 जुलाई 2017 को विराजपेट में एक निजी समारोह में सगाई भी कर ली थी। हालांकि दोनों की सगाई शादी में ना बदल सकी और इसके पहले ही रक्षित Rashmika के पति बनते। साल 2018 में Rashmika की मां ने सगाई तोड़ने की जानकारी मीडिया को दे दी। दोस्तों, बात करें Rashmika के Net Worth की तो दोस्तों इनकी वर्तमान में कुल संपत्ति लगभग 4 मिलियन डॉलर होने का अनुमान है, जो कि भारतीय रुपए में 21 करोड़ पैंसठ लाख के बराबर है। इसके धन का स्रोत एक पेशेवर अभिनेता, कलाकार, समर्थन, मॉडलिंग और कई अन्य स्रोतों के रूप में आता है। दोस्तों, अगर बात करें इनके करियर की तो पढ़ाई के साथ साथ Rashmika को बचपन से ही फिल्मों का काफी शौक रहा। यह टीवी पर फिल्मी सितारों को अभिनय करते हुए देखती थी। अभिनय की दुनिया में अपना करियर बनाने के लिए Rashmika ने साल 2012 में मॉडलिंग की दुनिया में पहला कदम रख दिया था और साल 2014 में rashmika mandanna ने clean and clear Times fresh face of the India प्रतियोगिता में हिस्सा लिया था और प्रथम पुरस्कार भी प्राप्त किया। इसी के बाद Rashmika को क्लीन एंड क्लियर ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर भी बना दिया गया। Rashmika को मॉडलिंग की दुनिया में काफी शोहरत मिली। यही कारण है कि फिल्म डायरेक्टर की नजर Rashmika पर पड़ी। इसका फायदा उन्हें जल्द ही मिला। साल 2016 में Rashmika को महज 19 साल की उम्र में साउथ की फिल्म किरिक पार्टी ऑफर हुई। इस फिल्म में rashmika mandanna ने मुख्य अभिनेत्री का किरदार निभाया और Rashmika की ये पहली ही फिल्म लोगों को खूब पसंद आई और 4 करोड़ रुपए की लागत वाली इस फिल्म ने 50 करोड़ से भी ज्यादा का बिजनेस किया। फिल्म में Rashmika के अभिनय को लोगों ने खूब पसंद किया। Rashmika ने इसके बाद कई सुपरहिट फिल्में दी। आज इनके फैंस इनकी फिल्मों का बेसब्री से इंतजार करते हैं। आज के टाइम में Rashmika एक फिल्म के लिए 2 से 3 करोड़ रुपए तक चार्ज करती हैं। दोस्तों, अब अंत में बात करते हैं rashmika mandanna से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियों के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें rashmika mandanna काफी कम उम्र में बहुत ज्यादा पॉपुलर होने वाली अभिनेत्रियों में से एक हैं और ये साउथ फिल्मों में सबसे महंगी अभिनेत्री हैं। Rashmika को घूमने फिरने का बहुत शौक है। इनकी पसंदीदा जगह लंदन है। इनके पसंदीदा अभिनेता रजनीकांत, रणवीर सिंह, शाहरुख खान और सुदीप हैं। दोस्तों, जनवरी 2020 में Income टैक्स डिपार्टमेंट ऑफिसर ने rashmika mandanna के घर पर अचानक से छापा मार दिया था। उस समय Rashmika घर पर नहीं थी। तो दोस्तों, ये थी Rashmika के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का आभार। फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।